Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी ऑर्गेनिक इंडस्ट्रीज एलटीडी के बारे में। और गाइस अगर देखा जाए तो यहाँ पर स्टॉक में काफ़ी बड़ी तेज़ी हमें देखने को मिल रही है पिछले दो दिनों से। पिछले दो दिनों से हमें काफ़ी बड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है और बार बार मैं कह रहा था गाइस खरीद लो खरीद लो, और मैं ही नहीं यहाँ पर अनंत राठी सर भी कह रही, कह रहे हैं खरीदने के लिए। तो उनके क्या स्टेटमेंट है वो भी हम देखेंगे और देखेंगे कि क्या कुछ लक्ष्मी ऑर्गेनिक में हमें देखने को मिल रहा है। कल भी हमने इस पे वीडियो बनाया था और आज भी हम वीडियो बना रहे हैं। और गाइस यहाँ पर बुलिशनेस आ गई है, बिल्कुल अब बुल रन में भाग रहा है, बिल्कुल बुल रन में भाग रहा है गाइस। और क्या कितना आगे जाएगा, क्या टारगेट होंगे, कितना ऊपर जाएगा और बिग टारगेट यहाँ पर बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखना। और गाइस इसकी अपडेट मैंने पहले भी दी थी अपने telegram चैनल पे, तो telegram चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर मैं बताते रहता हूँ कौन सा पेनी स्टॉक कहाँ तक जाएगा, क्या टारगेट रहेगा। और पेनी स्टॉक के बारे में ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड कर दूंगा, उसकी लिंक आपको telegram चैनल पे जाओ, वहाँ पर आपको मिल जाएंगी। और आप देख सकते हो गाइस, मैं यहाँ पर मेरे telegram चैनल पर इंट्राडे के चार्ट्स भी अपलोड करते रहता हूँ। आप देख सकते हो मैं डेली अपडेट देते रहता हूँ इंट्राडे के चार्ट्स की। हम बताते हैं यहाँ पर न्यूज़ जो आप तक नहीं पहुँच पाती है, और यहाँ पर हम बताते हैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। यहाँ पर आप देख सकते हो जो हंड्रेड परसेंट हम अपडेट देते हैं गाइस, क्या हो रहा है मार्केट में, किस तरीके से ऊपर जाएगा, क्या अपडेट है। बिल्कुल गाइस यहाँ पर हमने दो ही दिन हुए हैं, चेक कर लो। यहाँ पर 189 के आसपास जो सब्सक्राइबर है उन्हें बढ़ा दो गाइस, बिल्कुल आप जाओ नीचे यहाँ पर लिंक दे दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर क्लिक करना, लिंक पे ज्वाइन हो जाना और काफ़ी हेल्प होने वाली है, साथ में सीखेंगे और कमाएंगे भी गाइस। तो बिल्कुल आप जाकर ज्वाइन हो जाना। तो अब बात करेंगे सीधा लक्ष्मी ऑर्गेनिक की। तो अब तक अगर आपने द Mahajan Trader मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, क्योंकि यहीं पर सारी अपडेट्स मैं डालते रहता हूँ। सो गाइस यहाँ पर हम बात कर रहे हैं लक्ष्मी ऑर्गेनिक इंडस्ट्रीज़ के बारे में। चार सौ सत्तर रुपये पच्चीस पैसे तक का स्टॉक रिटर्न दे चुका है, बाईस रुपये पैंतीस पैसे तक स्टॉक में उछाल है और four point ninety nine percent के हिसाब से स्टॉक बढ़ रहा है। काफ़ी तगड़ा मोमेंटम है। और क्या कहा है अनंत राठी सर ने वो मैं आपको बताऊंगा, फिर बताऊंगा चार्ट के बारे में, तो वीडियो को एंड तक देखना, बिल्कुल एक भी चीज़ आपको मिस नहीं करना है। पहले स्टेटमेंट की बात करेंगे, फिर बात करेंगे चार्ट की। यहाँ पर अनंत राठी सर ने यहाँ पर कहा है गाइस, आप देख सकते हो, why Anand Rathi recommended buying Brigade, Brigade Enterprise and Laxmi Organic. और हम कवर कर रहे हैं लक्ष्मी ऑर्गेनिक को, तो उन्होंने क्यों कहा है खरीदने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस, मैं यहाँ पर आपको एक बार पढ़ के बताता हूँ। एट दिस जंक्चर Juncture on the daily scale, Laxmi Organic Industries is on the verge uh, of a breakout from the pattern which resembles bullish inverse head and shoulder. The theoretical target for the pattern comes around 500. Also, the price action is supported by positive placement of daily RSI which about to cross the 60 mark. Trader can buy the stock on dip near 448. तो यहाँ पर उन्होंने कहा है कि 448 और 445 पे आप खरीद सकते हो, स्टॉप लॉस लगा सकते हो 435 का, अपसाइड टारगेट आप रखते हो, रख सकते हो 475 का। यहाँ पर उन्होंने कहा है 2 से 3 वीक के लिए। बट गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे, हम बात करेंगे एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से। मैं बोल रहा हूँ कि ये 600 को भी क्रॉस कर सकता है, 600 को भी ये क्रॉस कर सकता है। आनंद राठी के प्रेडिक्शन था, अब हमारा प्रेडिक्शन आप देख तो गाइस हमारा प्रेडिक्शन ये है कि लक्ष्मी ऑर्गेनिक में आप देख सकते हो एक इस लेवल पे इसे रिजेक्शन मिला था, इस लेवल पे रिजेक्शन मिला था, बिल्कुल इसी लेवल से नीचे आया था और इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट ले रहा है। तो हमारे पास सपोर्ट है और रेजिस्टेंस है, सपोर्ट और रेजिस्टेंस है, मैंने बता दिया आपको। तो यहाँ पर ये साइडवेज चल रहा है, साइडवेज चल रहा है और गाइस यहाँ पर सपोर्ट लेके यहाँ पर ब्रेकआउट मिल के सीधा रिटेस्ट करके जा रहा है ऊपर की ओर। सो गाइस वहाँ पर उन्होंने 2 से 3 वीक के लिए कहा है, हाँ सही है, उनकी बात भी सही है और हमारा ओपिनियन भी सही है। हमारा ओपिनियन इसलिए सही कि एज अ लॉन्ग टर्म के हिसाब से 600 के ऊपर का टारगेट हम रख सकते हैं और 627 का टारगेट आपको रखना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर से स्टॉक गिरा है तो एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से आप बिल्कुल इसे टारगेट अपना रख सकते हो। और ब्रेकआउट की बात करूँ तो ब्रेकआउट मैंने पहले ही यहाँ पर कई बार मैंने अपडेट दी है telegram चैनल पे, वहाँ पर देख लो गाइस आप। और यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ब्रेकआउट दिया था तभी मैंने बोल दिया था कि अब बिल्कुल इसमें फटने वाला है और बिल्कुल आप देख सकते हो कितना ये ऊपर तक चले गया है। 470 पे ट्रेड कर रहा है तो काफ़ी बड़ी बात है गाइस, और बिल्कुल आगे भी ऐसे ही ट्रेड करेगा। यहाँ पर हालांकि देखा जाए तो काफ़ी बार कंसोलिडेट करेगा, साइडवेज कंसोलिडेट करेगा, थोड़ा नीचे आएगा, गैप अप्स फील करेगा, फिर जाएगा ऊपर की ओर। तो ऐसी चीज़ें इसमें होती रहने वाली है। पर ये गाइस स्टॉक बिल्कुल तगड़े रिटर्न देने वाला है। और देखा जाए 5 दिन के टाइम फ्रेम पर कितना रिटर्न दे दिया, छत्तीस रुपये पचास पैसे तक का रिटर्न दे दिया है 8.41% के साथ, और एक महीने में छियालीस रुपये का रिटर्न दिया है 10% के साथ। छः महीने में बिल्कुल गाइस आप देख सकते हो दो सौ दो रुपये तक का रिटर्न है पिचहत्तर परसेंट के साथ। इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। और देखा जाए आज क्या हुआ है स्टॉक में, चार सौ उनसाठ रुपये पे ओपन हुआ था, पचास, चार सौ उनसाठ रुपये पचास पैसे के प्राइस में हाई लगाया था सीधा चार सौ सत्तर रुपये पच्चीस पैसे का, और लो लगाया चार सौ छप्पन रुपये का। मार्केट कैप बारह पॉइंट चालीस हज़ार करोड़ का है, बिल्कुल एक मिड कैप स्टॉक कहलाता है। पी रेशियो तिरसठ पॉइंट तैंतीस का है और डिविडेंड देखा जाए जीरो पॉइंट ग्यारह परसेंट का है। और गाइस वही अगर बताऊँ तो हाई, तो हाई जैसे मैंने बोला यहाँ पर जो फिफ्टी टू वीक्स का हाई है वही आपका टारगेट रहना चाहिए। छः सौ अट्ठाईस हाई है और मैंने बोला आपको छः सौ सत्ताईस, पर आपका हाई यहाँ पर मैंने यहाँ पर छः सौ अट्ठाईस का आपका टारगेट रहना चाहिए और एक सौ तिरतालीस रुपये पच्चीस पैसे का आपका यहाँ पर लो भी आपको देखने को मिल जाएगा।
सो गाइस रेजिस्टेंस की बात करें तो सारे रेजिस्टेंस इसने ब्रेक कर दिए हैं, तो इन्हें डिस्कस करके मतलब नहीं है। सपोर्ट लेवल्स भी यहाँ पर नहीं है क्योंकि नए सपोर्ट लेवल्स वहाँ पर बन गए हैं। और क्योंकि गाइस वहाँ पर जहाँ पर ये स्टॉक में गैप अप आज हुआ है, हल्का सा गैप अप हुआ है, तो ये नीचे आएगा फिर ऊपर जाएगा। बिल्कुल आपको पैनिक नहीं होना है अगर आपकी होल्डिंग है इसमें तो। और ईयर ऑन हाफ के पैटर्न पे देखो तो 8.82% तक के यहाँ पर जो होल्ड यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस है उसमें बढ़ा है। और यहाँ पर 12% में जो माइनस में है ना गाइस, ये भी प्लस में हो जाएगा, बिल्कुल कन्वर्ट होगा, देखना आप बिल्कुल। और वही अगर बात बात करूँ यहाँ पर वन वीकेट यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस तो 8.63% बढ़ा है और वन मंथ का बढ़ा है 8.62%। और गाइस वही अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं क्या कुछ ट्रेड वैल्यू है, तो 13 लाख के आसपास का ट्रेड वैल्यू आज पहुंच गया है। कल के कंपैरिजन में आज बिल्कुल 4 लाख बढ़ा है। क्यों? क्योंकि कल कितना था, 9 लाख था और देखा जाए तो 6 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी था। वही अगर बात कर लूँ मैं यहाँ पर वन वीक के एवरेज की तो 6 लाख का ट्रेड वैल्यू और 3 लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी, और वन मंथ के एवरेज में 6 लाख का ट्रेड वैल्यू और 3 लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। वही गाइस अगर बात कर ले यहाँ पर क्या कुछ यहाँ पर कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े हैं तो बिल्कुल यहाँ पर पॉजिटिव है। क्यों पॉजिटिव है? क्योंकि बिल्कुल यहाँ पर ज़ीरो परसेंट जो लोग हैं वो बिल्कुल सेल के लिए कह रहे हैं, मतलब कोई है ही नहीं। और बिल्कुल अगर देखा जाए तो यहाँ पर 87% जो लोग हैं, 87% जो लोग हैं कह रहे हैं बाई के लिए, और 13% लोग जो हैं वो कह रहे हैं अपर होल्ड के लिए। मतलब इसको अगर जोड़ दिया जाए तो 100% पॉजिटिव निकल के आता है, 100% पॉजिटिविटी है। और रेवेन्यू की बात करें तो रेवेन्यू काफ़ी तगड़े बड़े हैं। 2021 का रेवेन्यू देखें तो 1606 करोड़ है और 2017 से 20 तक का भी पॉजिटिव ही आपको दिखेगा। और साथ ही अगर बात करें यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ नेट प्रॉफिट, कंपनी के पास कितना प्रॉफिट हुआ है, कंपनी के पास क्या बचा, तो 122 करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट है कंपनी का। यहाँ पर 2021 में 78 करोड़ का, 2020 में 77 करोड़ का, 2019 में 76 करोड़ का, 2018 में 70 करोड़ का, 2017 में है। शेयर होल्डिंग पैटर्न तगड़ा है, प्रमोटर्स की होल्डिंग 72.92% की है। एफ I S और डी I S की होल्डिंग देख लें तो यहाँ पर एफ I S है zero point eighty seven percent और डी I S है three point three percent, public holding है twenty two point ninety one percent. तो गाइस बिल्कुल यहाँ पर आनंद राठी ने भी कहा, हमने वो भी डिस्कस किया। और यहाँ पर इनका टारगेट आप पाँच सौ रुपये है आप सिर्फ वन वीक या फिर टू वीक के लिए, और 628 का टारगेट हमारा है, तो बिल्कुल आप इसे ध्यान में रखना। और टेलीग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो प्लीज़ ज्वाइन कर लेना गाइस। और वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.